खजराओ के एक युवक से मैस्किकों की टीचर को चार साल पहले प्यार हो गया था अब इन दोनों प्रेमी युगन ने साथ जन्मों तक साथ रहने का पैसला कर लिया है प्रसाशन को इस देश विदेशी जोड़े ने शादी करने का आविदन दिया जिस पर प्रसाशन पूर है इन मंदिरों की लेकिन शायद यसी प्रेम कहानी कभी होगी जहां साथ समुंदर पार करके आए विदेशी टीचर को भारती युवक से प्यार हो जाए और वो जिन्दगी भर का साथ निभाने का वादा कर ले ये प्रेम कहानी है शेक अमन की जिससे मैं क्यों ही टीचर को प्यार हो गया और ये प्यार इस कदर बढ़ा कि उन्होंने चार साल बाद एक सांस जिन्दगी जीने की ठान ली इन दोनों ने कोर्ट मैरिज के लिए कलेक्टर को आवेदन दे दिया है प्रसाशन पुरी जाच पड़ताल करके एक महने के अंदर इन दोनों को शादी करने क अनुमदी देगा मेरी मुलाकात चार साल पहले हुई थी अमर्ता जुलिया से हो अब हम लोग अपना साधी का प्लान मनाया है तो साधी करके हम लोग साथ में अपने दूसरे से लाइप गजारना चाहते हैं विशेश विवाह अधिनियम के तहता है अगर भारती नागरिक स के एडियम कोर्ट चतर पर ने पेश किया है उसका इस्तिहार निकाला जाएगा और उसके बाद दोनों की सहमती लेके बियान लेने के बाद इनकी कोर्ट मेरेज हो जाएगी जो विधी में नियम है उस हसाब से होगा है आज बहुत प्रादिकारी बारती विवाह अधियम गेनिया पर कलेक्टर निया ले में सेख अमंग की ओर से अधिवक्ता के दोरह इस आसाय का आवेदन यहां पर प्रिस्ट किया गया है कि उनके दोरह एक विदेशी महला से जो की लास वेगास केली फोर्डिया से है उससे करना चाहते हैं आवश्य दस्तावी जिसमें अप्लत कराएगे हैं आंगे इसमें इसमें इस्तिहार आदी प्रिकासिन के बाद जो हुआरे अधियम की धारा है उसके लूप कारवाई की एक महीने का पहले इस्तिहार है इसकी बाद दावयापत्ति आती हैं तो उसके अंसार वो खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हैं हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सत्य का अनवेशा तखलनीउस आपके हद में आप देख रहे हैं तखलनीउस